नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड 26 जुलाई से रक्षा कर्मचारियों की अनिश्चितकालीन हड़ताल। जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव के लिए नहीं लड़ेगी बसपा, कहना है मायावती का। कब और कैसे वजूद में आया आर्टिकल 370। और आखिर में हम बात करेंगे कोरोना अपडेट की। देश में ढाई महीने बाद 1000 से कम मरीजों की मौत। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड को भंग करने और इसे सात सरकारी स्वामित्व वाली कॉर्पोरेट संस्थाओं के तौर पर स्थानापन्न करने का केंद्र सरकार का फैसला रक्षा कर्मचारियों के महासंघों को ऐसा लगता है कि गवारा नहीं है, जिसके चलते कर्मचारी महासंघों को एक बार फिर से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का फैसला लिया है, जिसे पूर्व में उन्होंने पिछले वर्ष स्थगित कर दिया था। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 16 जून को 246 साल पुराने ओएफ़बी के निगमीकरण करने की योजना को मंजूरी दे दी है, जो एक छतरी निकाय है जिसके तहत देश भर में 41 आयुध कारखानों की देखरेख की जाती है। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस बोर्ड को सात नए डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में तब्दील किया जाना है। यह अनिश्चितकालीन हड़ताल 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियों में 26 जुलाई से शुरू होगी। रविवार को डिफेंस फेडरेशन की एक मीटिंग में यह फैसला लिया गया। हड़ताल के बारे में प्रशासन को 8 जुलाई को जानकारी दी जाएगी। इससे पहले 17 जून को तीन मान्यता प्राप्त महासंघों ने एक संयुक्त बयान में कहा था कि आयुध कारखानों में कार्यरत समूचे कार्यबल, जिसमें बयासी हजार कर्मचारी और 4 लाख रक्षा क्षेत्र में कार्यरत सिविलियन कर्मचारी शामिल हैं, ने केंद्र के इस फैसले को खारिज कर दिया। 2020 में रक्षा कर्मचारियों ने मोदी सरकार के निजीकरण के कदम को वापस लेने के लिए दबाव बनाने के लिए अक्टूबर माह में अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने का फैसला लिया था। हालाँकि इस मामले में सीएलसी के हस्तक्षेप के बाद हड़ताल पर जाने की कार्यवाही को टाल दिया गया था। तत्पश्चात एक सुलह समझौता हुआ था, जिसके उपरांत महासंघों और रक्षा उत्पादन विभाग के बीच वार्ता का दौर चला था। ओएफ़बी को आयुध उपकरण निर्माण के क्षेत्र में संलग्न है। वर्तमान में डीडीपी के नियंत्रण के तहत एक सरकारी विभाग के तौर पर कार्य करती है, जिसे रक्षा मंत्रालय के द्वारा प्रशासित किया जाता है। बहुजन समाज पार्टी यानी बसपा प्रमुख मायावती ने सोमवार को कहा कि उनकी पार्टी उत्तर प्रदेश जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए नहीं लड़ेगी। मायावती ने कहा कि ये चुनाव निष्पक्ष नहीं है और पार्टी कार्यकर्ताओं से कहा गया है कि वे इस चुनाव में अपना समय और ताकत लगाने के बजाय पार्टी को मजबूत बनाने और सर्व समाज में पार्टी के जनाधार को बढ़ाने में लगाएँ। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव के बाद प्रदेश में बसपा की सरकार बनी तो अधिकांश जिला पंचायत अध्यक्ष खुद ही बसपा में शामिल हो जाएँगे।
गौरतलब है कि शनिवार को जिला पंचायत अध्यक्ष पद के चुनाव हैं। मायावती ने कहा कि विपक्षी दल अफवाह फैला रहे हैं कि बसपा वर्ष 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर सक्रिय नहीं है, जबकि सच्चाई यह है कि वह स्वयं और पार्टी कार्यकर्ता पिछले साल से ही इस चुनाव की तैयारी में जुटे हैं। अपने शो इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से के इस हिस्से में वरिष्ठ पत्रकार नीलांजन कश्मीर से हटाए गए आर्टिकल 370 की बात कर रहे हैं। क्या है इसका इतिहास और इसे क्यों लागू किया गया था, आइए जानते हैं।
15 अगस्त 1947 को जम्मू कश्मीर सॉवरेन था, भारत का हिस्सा नहीं था। राजा हिंदू था, इस्लामिक पाकिस्तान में शरीक नहीं होना चाहता था, लेकिन साथ साथ वह भारत में भी एक्सीड नहीं करना चाहता था। नाराजगी नेहरू से थी, क्योंकि उन्होंने कहा था कि आजाद हिंदुस्तान में रॉयल्स के लिए कुछ खास प्रिविलेजेस नहीं होंगे। ब्रिटिश और पाकिस्तान ने ट्राइबल हमलावरों को बैक किया। उन्हें उम्मीद थी जम्मू कश्मीर पाक में एक्सीड कर जाएगी। नहीं हुआ। अक्टूबर 26, 1947 को महाराजा हरि सिंह ने भारत में शामिल होने का फैसला कर लिया। After accession, legally speaking, the entire Jammu and Kashmir kingdom became an integral part of India. This included the northern area that incorporated Gilgit, Baltistan, Pakistan occupied Kashmir during the tribal invasion, Jammu, Ladakh and Kashmir. लेकिन हरि सिंह एक्सेशन के टर्म्स को लिमिट करना चाहते थे। केंद्र की शक्तियों को वो मात्र एक्सटर्नल अफेयर्स, कम्युनिकेशंस और डिफेंस तक ही सीमित रखना चाहते थे। बाकी मुद्दों पर कुछ भी कदम लेने के पहले सेंटर को जम्मू कश्मीर स्टेट से परमिशन लेनी होगी। हरि सिंह की यही मांग थी। आर्टिकल 370 का मसौदा भारतीय संविधान में पार्ट 21 में एक temporary transitional and special provisions शीर्षक से तैयार किया गया था। इसके तहत constituent assembly of Jammu and Kashmir को एम्पावर किया गया था। वह तय कर सकता था कि भारतीय संविधान किस हद तक राज्य पर लागू होगा। राज्य विधानसभा भी धारा 370 को पूरी तरह से एब्रोगेट कर सकती थी।
जुलाई 1952 में नेहरू और शेख अब्दुल्ला के बीच समझौता हुआ। इसमें जमीनी हक से जुड़े मुद्दे भी थे। इसके तहत आर्टिकल 35 ए भारतीय कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट किया गया। इसके तहत जम्मू कश्मीर के स्थायी निवासियों को परिभाषित किया गया और उन्हें विशेष राइट्स और प्रिविलेजेस दिए गए जमीन के मामले में। Jammu and Kashmir Constituent Assembly was elected in 1951. The chairperson defined the constitutional relationship of Jammu and Kashmir as being an autonomous republic within the Union of India. Nehru Abdullah Pact को मंजूरी न केवल राज्य कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने दी, बल्कि भारतीय संसद ने भी दे दी।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज सोमवार 28 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के छियालीस नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा इस दौरान ढाई महीने बाद 1000 से कम यानी नौ सौ उन्यासी मरीजों की मौत हुई है, जिनमें सबसे ज्यादा 405 मरीजों की मौत अकेले महाराष्ट्र से हुई है। महाराष्ट्र में कोरोना से अब तक एक लाख इक्कीस हजार दो सौ छियालीस लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। साथ ही पिछले 24 घंटों में देश भर में कोरोना से पीड़ित अंठावन हजार पाँच सौ अठहत्तर मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में तेरह हजार चार सौ नौ मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ दो लाख उन्यासी हजार तीन सौ इकतीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख छियानवे हजार सात सौ तीस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव सात नौ फीसदी यानी दो करोड़ तिरानवे लाख नौ हजार छह सौ सात मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव आठ नौ फीसदी यानी पाँच लाख बहत्तर हजार नौ सौ चौरानवे हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की बत्तीस करोड़ छत्तीस लाख तिरसठ हजार दो सौ संतानवे डोज दी जा चुकी है, जिनमें से सत्रह लाख इक्कीस हजार दो सौ अड़सठ वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने एक एफिडेविट के जरिए सुप्रीम कोर्ट से कहा कि अगस्त से दिसंबर के बीच भारत में वैक्सीन की 135 करोड़ खुराक उपलब्ध कराई जाएंगी। ब्यौरा देते हुए केंद्र ने बताया कि इसमें 50 करोड़ कोविशील्ड, 40 करोड़ कोवैक्सीन, 30 करोड़ बायो ई वैक्सीन, 5 करोड़ जायडस कैडिला डीएनए और 10 करोड़ स्पुतनिक 5 इस दौरान उपलब्ध कराई जाएंगी। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।